हल दोस्तो वेलकूम टेक्निकल इस्तरार यूटूब चैनल दोस्तो अगर आप एक यूटूब क्रेटर हो और आपका किसी भी रिजन से यूटूब चैनल का मोनेटाइज डिसेबल हो गया तो ये वीडियो आज आपके लिए बहुत ज़ादा खास वहने वाली है की वज़े से आपका मोनेटाइज डिसेबल कर दिया गया है तो अब आपका क्या होगा तो यहाँ पर मैं आपको बदा दूँ कि डिसेबल कहीं तरह से होते हैं और कहीं सबसे जो खतरनाक डिसेबल होता है उसका नाम है इन्वैलिड क्लिक अक्टिविटी इसका कोई भी तोड़ नहीं है अगर इन्वैलिड क्लिक अक्टिविटी से आपके चैनल का मोनेटाइज डिसेबल हो गया है तो यहाँ पर यूटूब ने एक तरीका आपको बदाया है इसमें आपका पता चल जाएगा के आपका इन्वैलि क्लिक अक्टिविटी की वज़े से आपका यूटूब चैनल फिर से स्टार्ट होगा यह नहीं होगा तो यहाँ पे एक अपील फोर्म होता है और इस अपील फोर्म को भरना होता है और इसमें कुछ टाइम लगता है laptop की screen पे यहाँ पे आप देख सकते हो उपर की तरफ right में यहाँ पे आपको मिल जाएगा अपना creator studio इस पे आपको click करना है उसके बाद इस तरह का interface आपके सामने खुल जाएगा यहाँ पे लिख है status and feature इस पे आपको click कर देना है channel में जाके और उसके बाद यहाँ पे लिख है monetization और यहाँ पे लिख है monetization on this account has been disabled due to invalid click activity यानिके invalid click activity की वज़े से इसका जो channel है वो demonetize हो गया यानिके disabled हो गया अब हम इसको एक appeal करेंगे appeal कैसे करते है वो मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे click करना है learn more पे उसके बाद इस तरह का interface आपके सामने खुल जाएगा back on उसके बाद थोड़ा सा नीचे जाना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा invalid click activity on your channel और उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे जाना है और यहाँ पे लिख है appeal your disable account अगर आपको appeal करना है तो आप appeal कर सकते हो तो इस पे आपको click करना है वैसे यह वाला link मैंने नीचे description में दे दिया है आप वहाँ से भी check कर सकते हो और यहाँ पे लिख है invalid click activity appeal के लिए आपको जैना login email ID है publisher ID है दोनों में से एक उनी चाहिए yes है हमारे पास और यहाँ पे adson slogan ID है yes है हमारे पास और उसके बाद इसने बोला कि आपका जो कितने दिनों से है तो यहाँ पे no करना है आपको क्योंकि अभी अभी आपका हुआ होगा more than more than one year ago अगर एक year से ज़्यादा है तो yes करता है नहीं तो no कर देना और यहाँ पे लिख है appeal form इस पे आपको click कर देन ठीक है इस तरह का interface आपके सामने खुल जाएगा वैसे भी मैंने link description में दे दिया है अगर आप वहाँ पे click करोगे तो यहाँ पे direct open हो जाएगा ठीक है और उसके बाद यहाँ पे लिखा है invalid traffic appeal इसका मतलब यह है कि अगर आप जो ना form को fill करना चाते है तो आपको यह चीज नहीं करनी है क्या नहीं करनी है कि आपका account किसी भी condition में disable नहीं मलब active नहीं होना चाहिए और invalid traffic अगर आपने suspend हुआ है invalid traffic की वज़े से तो भी आपको यहाँ पे apply नहीं करना है कहीं सारी चीज आप देख सकते हो यहाँ पर पढ़ सकते हो बट यहाँ पर बात करता है कि please enter your name तो यहाँ पर आपका जो name डालने है वो चैनल यम डालने है नेम टालना है तो channel name मैं यहाँ पर open कर लेता हूं धंब यहा पर लिक है contact email address यानि कि आपको वही वाली email id डालनी है जिससे आपका channel का जो चैनल आईडी बनी है और यहां पर आपका इमेल यूरल और एप आईडी तो यहां पर डाल सकते हैं अपने चैनल का यूरल तो चैनल का यूरल यह है तो मैं यहां पर कोपी कर लेता हूं और उसके बाद यहां पर डाल देना है आपको चैनल का यूरल उसके बाद आपको आपका जो AdSense account बंद हुआ है, साइट की वज़े से, मोबाइल की वज़े से, या YouTube चैनल की वज़े से, क्या आपने कोई traffic purchase किया था, तो आपने नहीं किया होगा, यहाँ पे no कर देना है, अगर आपको कर रहा है purchase तो आपको यहाँ पे yes कर देना है, उसके बाद यहाँ पे आ यानि कि पहले जो हमारा heading है, यानि कि पहला जो हमारा form है, इसका यह tag का यहाँ पे मैं click करके paste कर दूँगा, यानि कि पहला point का यह हो गया, दूसरा point के अगर बात करें, तो दूसरे point के लिए हमें यहाँ पे जाना पड़ेगा, आपको जाए दिमाग नहीं लगाने की activity on your site, अगर reason आपको देना है, तो देख सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे बना के type करका है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कोपी करना है इसको, और फिर आपको invalid traffic पे जाना है, और यहाँ पे आपको paste कर देना है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे fourth point यहाँ पे आगया, fourth point प बस आपको point सभी से डालना है, यह four point है, तो four point पे आप डाल दीथी, अब यह final point है, याँ पे फिप्त पॉइंट है, और यहाँ पे invalid click activity का, यह फिप्त पॉइंट है, यह मैंने लिख रखा है, यहाँ पे और इसके बाद इसको copy करना है, और copy करके, और यहाँ पे invalid करके, यह पे आपको paste कर देना है, ठीक है? यहाँ पे पेश्ट कर देना है, आपको ज़ध दिमाघ लगाने की जरुवतनी है, जो नीचे इस पे file में मिलागा, आपको वह वह यह आपको submit करना है, और यहाँ पे आपको tick कर देना है, और उसके बाद आपको यहाँ पे कर देना है, submit, बट आप उससे पहले मैं आपको ये भी बता देता हूँ, कि पहले आपको ट्रमेंड कंडिशन पढ़ लेनी है, प्रोग्राम पुलिसी जो होती है, इसकी वो पढ़ लेना आपको, ठीक है, सारी पढ़के उसके बाद ही आपको करनी है, और उसके बाद यहाँ पे आपको सम्मिट कर देना है, तो जैसी मैंने सम्मिट करूँगा, तो उपर की तरफ आप देख सकते हो, थैंक यू फोर सम्मिटिंग एन इन्वेलिड किलिक अक्टिविटी अपील, यानि कि हमने अपील कर दिया है, अब हमारे पास जैनल एडिसंस अकाउंट की तरफ से, हमारे पास एक मेल आया होगा, और मेल में लिखा होगा कि यहाँ पे इन्वेलिड किलिक अक्टिविटी अपील कर दी है, आपने और यहाँ पे लिखा है कन्वेशन, वी हैव रिसेव यूर अपील समीशन, हमने जो समीशन किया है, वो यहाँ पे कर दिया है, अब बात समझने की यह है, अब बात समझने वाली बात यह है, कि 5 पर्सेंट या 10 पर्सेंट ही चांस ऐसे होता है, जो आपका अक्ट जो डिसेबल होता है, invalid click activity के दुरू वो वापस आ जाता है हाला कि आपको ये काम कर देना है हो सके अगर आपकी किस्मत में होगा तो ये वापस भी आ जाएगा वो चेक करेंगे अगर आपका possible होगा तो वो आपका जो adsense account है वो enable कर दे जाएगा पर दोस्तों आपको पता कैसे चलेगा कि मेरा enable हुआ या नहीं हुआ है तो आप ये तो status जाके चेक कर सकते हो नहीं तो यहाँ पर email आ जाएगा कुछ देर के बाद एक दो गंटे का वेसे तो time होता है 24 hours का पर यहाँ पर आ जाएगा एक दो गंटे के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपका जो adsense account है वो active होगा या नहीं होगा नहीं तो अगर दोस्तों आपको कोई भी doubt है तो comment में मेरे को जुरू बताना तो दोस्तों मिलता हूँ नेक फीडियो में तब तक के लिए टाटा